हेलो दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ फिट जी का बहुत ही फेमस टेस्ट यानि की F.T.R.E. फिट जी टैलेंट रिवार्ड एक्जामनेशन 2024 का दोस्तों यहाँ पर ओरिजिनल पेपर लेकर आया हूँ मैं और जो यह हमारा पेपर हुआ था वो हुआ था दोस्तों 7 जनवरी 2024 को क्लास का बात करें तो अभी आप लोग क्लास 11 में प्रेजिन्ट होंगे और बहुत जल दोस्तों आप लोग जाएगा class 12th में बात करें March April 2024 से तो आप लोग चले जाएगा class 12th में जो यह paper है दोस्तो paper 2 है total आपका 4 paper होता है paper 1, paper 2, paper 3 and paper 4 तो paper 1 का video अल्रेडी upload हो चुका है और अगर आप लोग अभी तक paper 1 नहीं देखे हो तो जाकर देख सकते हो मैं इस वीडियो के description में उस वीडियो का link दे चुका हूँ so that आप लोग डिरेक्ट जाकर सबसे पहले paper 1 देखिए and इसके बाद ये video paper 2 के लिए तो दोस्तों यहाँ पर paper 2 का बात करें तो school basis पर बना हुआ है paper यानि कि COET, JAE, MAIN और Chemistry Olympiart जैसा question इसमें देखने को मिलेगा duration का बात करें तो 120 minutes timing है यानि कि 2 hours और maximum mask का बात करें दोस्तों तो 276 है यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप लोग के लिए instruction और guidelines दिया गया है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो आप लोग का paper है total इसको 4 section में divide किये गया है और 4 section का जो दोस्तों timing है recommended timing 30 minutes रखा गया है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो section 1 जो होगा आप लोग का school basis पर होगा second section यहाँ पर CUET label का होगा third section यहाँ पर J email label का होगा और यहाँ पर दोस्तों बात करें fourth section का तो chemistry olympiad का question इसमें रहेगा and 4 section का दोस्तों जो time alerted है वो 30 minutes है यहाँ पर दोस्तों बहुत बच्चा सोच लेता है कि 30 minutes में इसको solve करना है ऐसा नहीं होता है दोस्तों आप लोग को 2 hour का timing दिया जाएगा उसमें जितना खर्च करना है जिस section पर उतना आप लोग यहाँ पर कर सकते हो लेकिन यहाँ पर दोस्तों जो specific scientific यहाँ पर timing दिया गया है वो है दोस्तों 30 minutes each section यहाँ पर negative marking का बात करें तो question No.31 से लेकर दोस्तों 80 तक के यहाँ पर negative marking आप लोग को दिखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर आप लोगका mostly to buffer माक्स में सेक्षण 1 में तो plus one marks मिलेगा second section में अगर आप लोग्का response सही होते है तो plus 5 marks मिलेगा 3rd section में अगर आप लोग का response सही होता है तो plus 4 marks और 4th section में आप लोग का response सही होता है तो plus 3 marks and 81 से लेकर 84 दक्यानी total 4 question ऐसे होंगे जो दोस्तों जिन में आप लोग को plus 6 marks मिलेगा लेकिन यहाँ पर partial marking होगा एक से ज्यादा option देखने को मिलेगा इसमें तो अगर आप लोग का full marks चाहिए आप लोग को तो यहाँ पर सभी option को यहाँ पर correct बताना होगा अगर आप लोग को 4.5 marks कम मिलेगा 3 marks कम मिलेगा आप लोग यहाँ पर दुस्तों पढ़के देख सकते हो तो यह हो गया यहाँ पर partial marking वाला तो आप लोग इसको read कर सकते हो और अब हम लोग आगे proceed करते हैं यहाँ से हमारा first section start है जिसका recommended timing half an hour याने के 30 minutes है and यहाँ पर हमारा first section का part A है physics total 10 mcq type question physics से जिनमें आप लोग को total four option देखने को मिलेगा A B C and D और इसमें से कोई एक option सही होगा तो आप लोग के screen पर दोस्तो question number one two three four five और दोस्तों आप लोग इसका screenshot लेकर इसको solve कर सकते हो क्योंकि यह original paper है तो बहुत ही important हो जाता है और अगर आप लोग इसको solve करोगे तो बहुत ही आप लोग को benefit होगा अगर future में कभी भी फिट जी का कोई भी test देते हो तो आप लोग के लिए बहुत ही यह beneficial होगा and अगर कोई आप लोग में से solve करता है तो मैं इसी video के last में इसका जो official answer की है वो भी provide करूँगा so that आप लोग मिला सको तो यह हो गया question no.1 से लेकर 5 तक 6, 7, 8 and 9 दोस्तो मैं try करूँगा हर एक question पर आप लोग को sufficient timing provide करूँ for screenshot and question no.10 आप लोग के screen पर आप लोग screenshot भी ले सकते हो या तो आप लोग video को pause करके simply इसको solve कर सकते हो तो यहाँ पर हो गया part B chemistry and यहाँ पर 10 multiple choice question part B chemistry से question no.11, 12, 13 and 14 दोस्तों यहाँ पर question no.15, 16 17, 18 यह रहा 19 and 20 और इसी के साथ जो आप लोग का part B chemistry था वो complete हो गया है और अब यहाँ से हमारा part C mathematics से start है तो दोस्तों यहाँ पर 10 mcq type question mathematics से 21, 22, 23 and 24 आप लोग के screen पर आप लोग इसका screenshot ले सकते हो और I hope कि आप लोग ले चुके होंगे तो आगे दोस्तों next page पर question no.25, 26, 27, 28 29 and last one 30 तो हमारा यहाँ पर part C mathematics complete हो गया है और यहाँ पर आप लोग दोस्तों देख सकते हो space for rough working के लिए यहाँ पर blank page दिया गया है और यहाँ से हमारा second section start है जिसका recommended timing 30 minutes रखा गया है तो यहाँ से part A physics, part A physics में दोस्तों total 3mc को tag questions मिला है आप लोग के लिए और इसमें total 4 options में से कोई भी एक options है होगा तो आप लोग के screen पर question mark 31, 32, 33 इसके बाद 34, 35, 36, 37, 38, 39 and 40 और इसे के साथ जो आप लोग का part A था complete होता है और अब बात आता है part B chemistry का तो यहाँ भी total 10mc को tag questions chemistry से तो 41, 42 आप लोग के screen पर 43, 44, 45, 46, 47, 48 अभी फिलहाल 43 से लेकर 47 तक and इसके बाद दोस्तों यहाँ पर 48, 49, 50 तो यहाँ पर आप लोग का part B chemistry complete होता है और यहाँ से हमारा part C mathematics से start है जिसका जिसके अंडर total 10mc को tag questions मिला है आप लोग के लिए 51, 52 आप लोग के screen पर 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 and last one 60 तो आप लोग का part C mathematics complete होता है और अब बात आता है दोस्तों हमारा third section का उससे पहले यहाँ पर space for rough working और यहाँ से हमारा third section start है जिसका recommended timing half an hour यानि के 30 minutes यहाँ पर part A का बात करें तो यहाँ पर physics से total 2 passage type questions पुछे गया है और दोनो passage type question में दोस्तों आप लोग को मिलेगा दो-दो question जिसका सिर्फ और सिर्फ एक ही option साही होगा तो दोस्तों यहाँ पर यह हो गया passage 1 इससे related question number 61 and 62 इसके बाद यहाँ पर passage second 63, 64 यहाँ पर part B में दोस्तों chemistry से 2 आपको comprehension type का question मिलेगा and यहाँ पर दोनो passage type में 2-2 question आप लोग को देखने के लिए मिलेगा तो passage 1 दोस्तों यह रहा and इससे related 65, 66 आप लोग के screen पर second passage दोस्तों यह रहा हमारा और इससे related 67 and 68 आप लोग के screen पर part C में दोस्तों यहाँ पर mathematics से यहाँ पर 2 passage type questions तो यह रहा passage no.1 69 and 70 यह रहा दोस्तों second passage और इससे related 71 and 72 और यहां से हमारा last section start है fourth section जिसका recommended timing 30 minutes रखा गया है तो part A में दोस्तों आपर chemistry है जो fourth section था हमारा chemistry Olympiad level था तो इसमें आप लोग को दो part देखने को मिलेगा और दोनों part में दोस्तों chemistry का question रहेगा तो part A में आपर 8 mcq type question chemistry से तो 73, 74, 75 आप लोग के screen पर अभी फिलाल 73, 24, 75 आप लोग के screen पर आप लोग screen shot ले सकते हों इसके बाद 76, 77 next page पर दोस्तों यहाँ पर है 78, 79 और 80 अब हमारा start होता है part B chemistry यहाँ पर 4 यहाँ पर दोस्तों 4 mcq type question है जिसका एक से ज्यादा option सही हो सकता है दोस्तों ध्यान देने लबात है अभी तक जितने भी question आप लोग किये हो उसमें सिर्फ एक ही option सही था लेकिन यहाँ पर total 4 एसे question मिले हैं जिसमें A, B, C, D options में से दोस्तों कितने भी option सही हो सकता है हो सकता है कि 4 हो सकता है कि 3 सही हो हो सकता है कि 2 ही सही हो और यह भी हो सकता है दोस्तों हमारा last question number था तो इसी के साथ हमारा जो paper है वो complete हो चुका है paper 2 और अब बात आता है हमारा answer की का दोस्तों तो answer की next page पढ़ा है ये हो गया answer की fit g talent reward examination 2024 जो की हुआ था हमारा 7th January 2024 को class का बात करें तो class 11th आप लोग बहुत जल चले चाहिए का class 12th में March अप्रेल से दोस् लोग का answer की तो आप लोग के screen पर दोस्तों 1 से लेकर 68 तक का answer की इसके बाद 69 से लेकर 84 तक का answer की यहां पर दोस्तों 1 से लेकर 84 तक का भी screen shot ले सकतो answer की का तो यह हो गया paper 2 और जो next वीडियो का दोस्तों वह paper 3 पर होगा तो यार next वीडियो paper 3 हम लोग उसमें बहुत जल देखेंगे तो paper 3 आप लोग देख सकते हो अगर बाद में वीडियो देख रहे हो तो वीडियो का description box चेक कर से तो मैं वहां पर paper 3 का भी link दे चुकाओं तो मिलते हैं next video में next video बहुत ही संदार होने वला है तो मिलते हैं यार next video में तब तक bye bye thank you for watching this video और take care